हाई अब्रीवन एंड वेरी गुड आफ्टरून तो अलोफ यू और मोस्ट वेलकम वेलकम टू स्लेक्शन टागट कैसे आप सभी लोग और आप सभी का स्वागत है आपके अपनी पेट क्लास में स्टार्ट करेंगे आज कर सेशन जो कि यह पीवाइक्यू प्रीपोजिशन पर मैंने इनको करवा चुका हूं लेकिन फिर भी कई बार बच्चों जो नेने बच्चे आते हैं उनको वह चीजें मिलती नहीं है या वह ढूनने पाते हैं तो उनकी बहुत डिमांड थी बहुत सम करवा दीजिए आपसी रिक्वेस्ट है तो मैंने काफी पहले करवाया था इसलिए मैं एक बार फिर से दीमें दीमें करके आपको सारे पीवाइक्स करवा दूंगा जिससे की आपका माइंड सेट हो जाएगा कि किस तरह की क्वेशन्स आपके एक्जाम से में पूछे जाते है तो सेशन को प्लीज डू लाइक और शेयर और नीव हैं तो सब्सक्राइब जरू करके जाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे हमारे बीच काफी लोग लाइव है ताहिरा राखी स्वाती रंजना करूना आरवी आनही मनू समर सिंग और कैरी रतनेश और चली आगम दीपिका मेगा आरती वारशु रीता देविंद अमन भारती शाक्या आप सभी का स्वागत है और यह डिटेल्स आपको पता है आप इसका स्क्रीन शॉट लेनी जगा यदि आप पेट को जोइंग करना चाहते हैं फोटीजीटी पीजीटी आप इसका स्क्री महिने के अंदर खतम हो जाएगा लेकिन हमने सारे सब्सक्राइब करवाएंगे तो आप इंट्रेस्ट आप जोइंग कर सकते हैं नंबर सभी लोग जरूर रखिएगा मैंने आप सभी को बोला हुआ है कि सभी समस्याओं का एक ही इलाज है नंबर 9889292697 आप अपने मुबा सब्सक्राइब करते हैं 97 बच्चे भी हो गए हैं और पहला कोशन आपके स्क्रीन पर यह रहा चले गुर आफ्टर नून मैंजबीन सर्ता सिंह अवदेश कुमार एमान शू और आम के आंसर दीजिए इस आप्जरिवेशन डू नॉट कंफर्म एनी लॉस इसमें क्या अगर आप लोगों की डिमांड पर ही है चलिए चेक करते चलिए कितना आ रहा है आपको देखेगा चलिए नमन चलिए आंसर दीजिए कोशन बर एक क्या होगा इस आप्जरिवेशन डू नॉट कंफर्म एनी लॉस और अपने पने स्कोर बताएं कितने स्कोर आप लोग कर रहे है मालॉम तो के बात नहीं बहुत बढ़ेगा और कंफर्म मुने क्या होता बेटा अनुपालन होता है या ना चलिया और एक होता है स्टारीशन करना का मतलब होता चिक्तक तरहां confirm यानि अनुपालन की बात हो रही है तो यहां रखिएगा बहुत बढ़ी है पहले question में तो आप सभी ने एकदम दमागा कर दिया बहुत बढ़ी है question number two का answer देजिएगा क्या होगा बताइएगा art is not an activity associated laser इसमें क्या होगा बताइए चलिए चलिए इसमें क्या होगा art is not an activity associated क्या बात है है ना हलुआ question हाँ बलिपल जब चीजें सीख जाते हैं तो चीजें हलुआ लगनी चाहिए मैं तो चाहिता हूँ कि आपको सारे questions हलुआ ही लगे क्योंकि हलुआ का मतलब हुआ कि आपको चीजें आ गई है और आ गई है तो मतलब आप एक्जाम के पक्के दावेदार है सीट के पक्के दावेदार है तो associate के साथ में हम वित लगाते हैं ठीक है जोड़ा रहने के sense में वित आएगा डी विल भी दा राइट आप्शन हो जाएगा associated with हो जाएगा very simple ठीक है art is not an activity associated with यह होता है और एक होता है affiliate होता है तो affiliate के साथ में हम 2 लगाते हैं ठीक है affiliate के साथ में 2 लगाते हैं संबंध होना क्या होना affiliated 2 होता है और यहाँ पर associated with होता है यह बात या रखियेगा ठीक है so answer will be D कुछ नहीं well fever हुआ था पहले यह लगा कि कुछ और है लेकिन well fever निकल के आया ठीक है question number 3 का answer दीजेगा क्या होगा बताईगा I will introduce you my boss this week इसमें क्या होगा बताईगा चलिए ठीक है हाँ चलिए चलिए जैविजेता thank you बेटा answer दीजे question में फर्स्ट का थर्ड का क्या होगा I will introduce you my boss this week इसमें c option चूस कर रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल ज़िए आप किसी को किसी से introduce करते हैं तो क्या होगा to का इस्तिमाल करते हैं I will introduce you कि मैं आपको introduce करूँँगा किस से to my boss मेरे boss से और यह two क्या होता है यह two बेटा आपका adverb होता है यह मैंने आपको पढ़ाया है और यह negative word के पहले इस्तिमाल होता है बढ़ कुछ exception में यह positive word के पहले इस्तिमाल होता है सारे चीज़ें पढ़ाई है so answer will be c हो जाएगा या रखेगा question number four cancer दीज़ेगा क्या होगा my hat blue इसमें क्या होगा बताईएगा my hat blue चलिए बताईए इसमें क्या होगा my hat blue off off होगा यानि मेरी टोपी उड़ गई ब्लू आफ हो जाएगा और इसमें एक और होता है मैंने आपको कई सारे चीज़ें पढ़ाई है blow up का मतलब होता है explode हो जाना होता है explode हो जाना यह बात जहाना explode हो जाना और एक होता है blow in होता है टपक पढ़ना short visit मैंने सब कुछ पढ़ा है phrasal web भी बहुत अच्छे से पढ़ा रहा हूं इस समय और सारी vocab मैंने पढ़ा रखी मतलब कोई कमजोरी छोड़ी नहीं है आपकी हर एक नस का इलाज किया मैंने क्योंकि मुझे selection चाहिए आप अपने काम के प्रति इमांदार रहेगा यह बात ध्यान आखिएगा आपकी इमांदारी ही आपको आपकी लक्ष तक ले जा सकती है वारिश हूँ क्योंकि नमबर फाइव का आंसर दीजे क्यों बताईएगा योर कंड़क्ट इसमैंक्स रेकलिसनेस आप जानते हैं कंड़क्ट का मतलब क्या होता आचरण होता है यहां पर यह क्या है नाउन का काम कर रहा है किसका काम कर रहा है नाउन का काम कर रहा है क्योंकि Conduct का मतलब होता है किसी चीज को करवाना भी होता है एक्जाम करवाना तो Conduct वर भी होता है Conduct noun भी होता है इस्तेमाल की उपर है कि हम उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं यह बात ध्यान दियाँ नखिएगा शलिए यह चीज करें सकते हैं कि आपका आच्रण है वह आपकी बेपरवाही का नतीजा है यह संकेत है यह बुरा चीज का संकेत है है आपके सकते हैं कि आपका आजना है वो आपकी बे परवाही का बुरा संकेत तो यहांपर बेपरवाही का बुरा संकेत का और यन कि और इस्तिमाल किया जाएगा यह जो कंदेक्ट स्मेक्स ऑफ रेकलिस्नेस атьप्सक्राइब 355 हो यहां यहां तो हुआ एक्जाम में गलती ना हो कोशिस बस यही रहनी चाहिए ठिक है ठिक बाना चला अगला क्वेशन कुष्ण मर्स 6 है और विल यू बी हेर दाव वीकेंड इसमें क्या होगा बताए चलिए चलिए इसमें क्या होगा बताए विल यू बी हेर दाव वीकेंड इसमें क्या होगा बताए अब देखें यहां पर क्या होगा यहां पर आपको एड का इस्तेमाल करना कि विल यू बी हेर एड दावीकेंड टेके एड का इस्तेमाल होगा यहां रखेंगे c will be the right option यहां पर आप इस्तमाल करेंगे you will you be here at the weekend ठीक है यह रखेगा आप कोई दिन का नाम होता है weekend में जैसे आता है कि Sunday weekend मतलब छुट्टी ठीक है और एक week होता है week माने सफ्ता ठीक है और एक wea के week माने कमजोर भी होता है तो सफता में जब Monday Tuesday Wednesday यह सब आते हैं तब हम उनके पहले on कर इस्तेमाल करते हैं ठीक है यहां पर इस चुट्टी की बात हो रही है यानि एक चुट्टी है तो यहां पर एड कर इस्तेमाल होगा c will be the right option हो जाएगा यहां रखेगा ठीक है बात समझ में आ गई क्लियर हो गई बात so will you be here at the weekend चुट्टी पर आप क्या आप यहां पर रहेंगे सी आंसर यहां पर सही हो जाएगा या रखेगा question number seven का answer दीजे क्या होगा बताईए ठीक है question number seven keep clear wicked boys क्यों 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 बताईए फ्रॉम है ना बहुत सारे बच्चे कीप के हिसाब से यहां पर फ्रॉम लगाएंगे but clear off होगा ठीक है keep clear off wicked boys clear के हिसाब से लगाएंगे ना जब यहां पर clear off होगा यहां रखेगा ठीक है keep clear off wicked boys ठीक है बात समझ में कि keep clear off wicked boys तो clear क्या हो जाएगा यहां पर off लगाएंगे यहां रखेगा keep के लिए नहीं यहां पर off आ रहा है ठीक है यहाँ पर clear के लिए off आएगा clear off wicked boys यहाँ पर off करेंगे यह बात ध्यान रखेगा so the right option is A is that clear याद रखिए मत भूलियेगा कि last time TZT में 9 questions आपके only preposition से पूछे गए थे 11 questions आपके spelling error से पूछे गए थे यदि आप इनको underestimate करेंगे आपको underestimate करेंगे द्यान अखिएगा बहुत मुश्किल से वेकेंसी मिलती है मौका नहीं गमाईएगे दम लगा कि मेहन से मन से लगन से पढ़िये ठीके off आएगा यहाँ पर चलिए question number 8 कांसर दीजेगा क्या होगा बताईएगा ठीके I bought this pen 5 रूपीज इसमें क्या होगा बताईएगा चलिए इसमें क्या होगा कोई बात नहीं प्राची तो फिर आप इस पे ज्यादा ध्यान दीजिएगा ज्यादा मेहनत करिए ज्यादा बार बार पढ़िए ठीके कोई बात नहीं इसलिए तो मैंने प्री पूजिशन का टॉपिक ले लिया आज आई बाट दिस पेन फॉर फाइब रुपीज क्या होगा फॉर फाइब रुपीज होगा ठीक है यहां पर फॉर का हो जाएगा यहां रखेगा ठीक है चलिए कोई बात नहीं गलत होंगे तो पढ़ना पड़ेगा बेटा देखिए गलतियां आपको इस लिए अधीकर का एंडिकैसन और हवक करने के आवर्शकता रहे हैं तो आप समस्ता समस्ता पढ़ने का baik करेंगे ठीक है कि आपको पता है कि agree to something होता है आपको मैंने कई बार बताया है agree to something और या रखेगा agree with someone होता है यह आप किसी व्यक्ति के साथ में साहिमत होते हैं तो आप agree with someone लगाते हैं यह पर two लगाना पुड़ेगा क्योंकि यह पर your proposal लिखा हुआ है so answer will be D हो जागा यह रखेगा is that clear तो आपको यह भूला नहीं है बात समझ में आ गई हाँ पढ़िए hard work करना पुड़ेगा ठीक है और कोई रास्ता नहीं है कोई shortcut नहीं है है ना है ठीक है the cat is hiding us इसमें क्या लगाएंगे वह बताईए तक यूपी टीजीटी का अगर्शार एक्जाम के में आपको बात बताता हूं कि December deadline है ठीक है आपका December čo är guideline है ठीक है निदा के रहे सब पी पोजिशन को पका कैसे करें पढ़िए बढ़ा बार पढ़िये बढ़िये कि है ना है तो तर्क तो fix paip option of fix preposition को कि उतना आप रट सकतें बार- verb विलकुल बिलकुल श्रिकाँ इसमें क्या होगा है जो जो मेक्सिमिम्म डेट है वह दिसम्बर तक होना चाहिए नहीं हुआ तो फिर एक्जाम हो जाएगा वो चुनाओ हो जाएगा Q1 11 का अंसर दीजिएगा क्या होगा? Silk warm feed mulberry trees इसमें क्या होगा बताई है? ठीक है? Silk warm feed mulberry trees mulberry मतलब क्या होता है? आप जानते हैं कि उस शेहतूत का पेर होता है शेहतूत ठीक है नशेहतूत का पेर चलिए तो शिल्क warm feed आप अंसर विलीबी बी यहां पर हो जाएगा ठीक है? सुआनसर विलीबी बी ओन शिल्क warm feed on mulberry trees ठीक है? आपने खाया होगा शेहतूत बहुत अच्छा लगता है लेकिन जादा मात्र भी नहीं खाना चाहिए जब मैं चोटे था लगवाग चापान साल का उसमें बहुत अच्छी मीठी शायतूत थी मैंने बहुत जादा खाली थी कि लगभग आदा की लगवाग लगवाग यहां घागएगाई पिर वह पेट में डर्दुण था ना वो दर्द हुआ ना किसी दा हॉस्पिटल में अडमिठ ही होना पड़ा सो जादा मत खाइए कभी कि मीठी होती चबाया चले अच्छी बहुत लगती है और गुड जज नेवर ग्रॉप्स दा कंक्लीजन इसमें क्योगा बताईए ठीक है इसमें क्योगा बताईए सभय बद्द आप के सब्सक्राइए तो लिखा एंदे में और ग्रॉप्स दानलार का What Hem दो धर के बत में एट लगता है धिक अधिक अधि यह फ hidden आपन का दर सब्सक्राइब तो यहां पर 4 रहेगा ठीक है ग्रोप्स यहां पर हो जाएगा ठीक है So answer will be D हो जाएगा यहां रखिएगा ग्रोप्स 4 का मतलब होता है किसी solution के लिए अनिशित होना ठीक है जज जो होते हैं अच्छा जज जो होता है A long flight Indian Magpie indulges a long flight एंडलज के लिए क्या लगाते है मैंने आपको पढ़ाया है ठीक है मैंने आपको पढ़ाया है मतलब शामिल होना होता है indulge हो गया या interest हो गया या believe हो गया ठीके इन सब के बात में हम क्या करते हैं इन कर自 minist इन करते हैं answer will be C the Indian Magpie indulges in a long flight in आएगा या या रखेगा in so C will be the right option हो जाएगा ठीके यह बात अच्छे तरीके से आप सभी लोग याद रखेगा इसके बाद में आपको वांसर देना है question number 14 का क्या होगा बताईए the doctor advised him to abstain all alcoholic drinks क्या बात है यह तो आप से भी लोग जानते है बहुत बार बता है अब ही मैं बताऊंगा पहले इसका answer देजे the doctor advised him to abstain all alcoholic drinks देखिए यह पर from आएगा आपको पता है abstain, restraint, prevent, prohibit इन सब के बात में from के इस्तेमाल करते हैं आप सब लोग जानते हैं ठीक है चाहे abstain आपका आजाए चाहे restrain आजाए आपका चाहे आपका prevent आजाए चाहे आपका prohibit आजाए इन सब के बात में हम क्या लगाते हैं from लगाते हैं ठीक है so answer will be B और भी बहुत लोग के बात में frame लगाते हैं यहाँ पर from इतना बहुत है ठीक है question number 15 में क्या होगा he knows how to play words he knows how to play words इसमें क्या होगा बताईए question number 15 में he knows how to play words इसमें क्या होगा बताईए जरा इसमें on आएगा है ना कि how to play onwards वो जानता है कि शब्दों पर कैसे खेले कुछ लोग बहुत होश्यार होते हैं जो marketing में होते हैं sales marketing में होते हैं वो शब्दों का ही जाल बिछाते हैं बहुत होश्यार होते हैं on see will be the right option आपका भी movie देखिए जो scam वाली है chap 1992 scam देखिए उसमें भी शब्दों का खेल बिछाता है वो जो हर्षत मेथा होते हैं और 2003 scam है अब्दुलकरीम तेलगी वाली movie वो भी क्या करते हैं वो भी जाल बिछाते हैं अपनी बातों का ही और तो बातों शब्दों से खेलना आना चाहिए चलिए लेकिन गलत काम के लिए नहीं अच्छे चीजों के लिए तीक है अच्छे चीजों के लिए अब यह नहीं कि लोगों को बेकूप बना के किसी का घर खराब कर दें question number 16 में क्या होगा this book consists 10 chapters इसमें क्या होगा बताइए अच्छा चलिए इसमें क्या होगा बताइए this book consists 10 chapters चलिए अब देखे इसमें एक बहुत सिंपल सी बात है कि consist के साथ में हम क्या लगाते हैं और कभी कभी consist के साथ में हम इन भी लगाते हैं हम इन तब लगाते हैं जो चीज हमारे अंदर मौजूद होती है जैसे मैं कहूँ कि जो आपकी beauty है ना आपके character की जो beauty है वो आपके अंदर consist करती है आपके अंदर consist in you ठीक है तो वहाँ पर in का इस्तेमाल हम करते हैं वरना off लगाते हैं और इसका एक और होता है कि comprise होता है हम इसमें off नहीं लगाते हैं यह बात ध्यान लगाएगा off लगाएंगे किवल इसके साथ में इन भी लगता है confused मत होएगा लॉजिक भी लगाईएगा थोड़ा सा बी आंसर सही होगा यह रखेगा मत अब जितनी maximum possibilities बन सकते हैं मैं आपको बता रहा हूँ Q17 में क्या होगा She tuned to the music program इसमें क्योंगे बताईएगा हाँ जब हम किसी के quality के बारे में बात करते हैं जो किसी के अंदर मौजूद है उसके लिए हम कंसिस्ट इन लगाते है बिल्कुल बिल्कुल आरे भी चलिए इसमें क्योंगे बताईए अब तो वर्ड़क भी शुरू हो रहा है वर्ड़क भी शुरू हो रहा है She tuned to the music program इसमें क्या होगा बताईए On कर इसमाल करेंगे Tuned on So answer will be A She tuned on to the music program On बहुत बढ़िया Very good Shabbaz Into नहीं आएगा Tuned on कभी सुना कि into Do not match On कर इसमाल है The answer will be A Question number 18 Question number 18 A good judge Never jumps the conclusion Let's see Big Boss Big Boss I don't see I don't know What to do But in the World Cup 4th year One more time To see Time is not On any channel I don't know First we will know Then we will see We have a subscription A good judge never jumps What happens It feels down Two Two One more time To Concusion Also Two So answer Will be Two किसी offer मौकी पर कूते हैं तो at लगाते हैं कुछ लोग at लगा रहे हैं नहीं बेटा at नहीं लगाना है at कब लगाते हैं जब jump at offer किसी offer का फायदा उठाना हो किसी opportunity का यानि किसी author का फायदा उठाना हो तब वहाँ पर at लगाते हैं ठीक है बच्चा यहां रखियेगा ठीक है और विग बॉस में लोग गाली यह जगड़ा वगड़ा यह सब पसंद नहीं है घर में बिग बॉस हो जाएगा फिर Q19 में क्या होगा He vanished the darkness He vanished the darkness Sir free में Disney पर आ रहा है Free में आ रहा है World Cup free में आ रहा है ऐसा हो यह नहीं सकता Disney Hot Star का भी subscription लेना पड़ता है मेरे डिश्टीवी नहीं है ना वो यूस करता हूं क्या बोलते हैं डिश्वगरा नहीं है में पर ना D2H ना online वेनज्ञें इंटू होगा यानि किसी चीज में गायब हो जाना ठीक है He vanished into the darkness into the darkness यानि कि वे vanished मानने कि गायब हो जाना यानि वह गायब हो गया अंधिरे में वह अंधिरे में गुम हो गया क्या हो गिए गुम यह ना बी आंसर बिल्कुल सही होगा या रखेगा Q20 में क्या होगा बताएगा I am badly in need money I am badly in need money इसमें क्या होगा बताएगा इसमें क्या होगा बताएगा Yeah, Nidha Badiya is here SP Bakshi is on the date You should go to 1.30 and also get it to hospital and check me to' 에 semicwag I am badly in need money I am badly in need of money पैसे की जरूरत मुझे तेरी जरूरत तुझे पैसों की जरूरत answer will be a यानि off ठीक है the public are cautioned pickpockets pickpockets मतलब जो जेब मारते हैं जेब कतरे pickpockets का मतलब होता जो जेब कतरे होते हैं the public are cautioned pickpockets देखिए the public are cautioned pickpockets तो cautioned against लिखा जागए ठीक है यानि कि public जो है किसके खिलाफ वो सतर्क है तो वो pickpockets जो जेब माल लेते हैं बहुत बहुत उश्यार होते हैं जेब मानना भी बहुत बड़ी कला है आसान काम नहीं है लेकिन वो लोग तने ट्रिकी होते हैं आपको पता भी ने चलोगा कब आपके जेब कड़की हमारे भाईया हैं ताउजी के बेटे उनके जेब से कब 15,000 कड़के उनको पता भी ने चला हैं और वो भी वो नॉर्मल फॉर्मल पैंट पहनते हैं और अंदर वाली जेब में डालते हैं इसको लोग बहुत सिक्योर समझते हैं इसमें क्यों को बताईए मतलब क्या होता है के बराबर इक्वल इसमें क्यों को बताईए मेरा और मेरी डॉर्टर मेगा का भी बात है मा बेटी दोनों का जनन दन एक साथ क्या बात है बहुत बहुत शुकामना है आप दोनों को ही अब कितनी चोटी बच्ची है इसमें क्या हैं प्रिछिशक बहुत इसमें क्या है बताईए मतलब ही के बराबर? यानि बरिखेत अब को एक्वल के साथ में तू लगाते है तो जब परकों क्या लगाते हैं तो फों के बाद वी हम क्या लगाएंगे अजो गराएंगे तो ही लगाएंगे ताकिए उसकी अधेश के बराबर है उनने इच्छान जाहिए नहीं कि भलीया आधेश किया है है जो जो आजिए लोग होते हैं अजो अपने पतिशंगी बहुत बाद मांते तो पत्नी ने इच्छा जाहिए कि मुझे चाहिए तो हुकम मेरे आका वो इच्छा नहीं है वो आधेश है आधेश so answer will be c 2 आएगा या रखेगा ठीक है चलिए इसमें क्या होगा question number 23 the were the were statesmen accustomed the management great affairs there were statemen यह पर देर होना चाहिए दा नहीं होना चाहिए देर होना चाहिए there were statements accustomed the management great affairs यह देर होना चाहिए था चलिए इसमें क्या होगा बताईए आप जानते कि accustomed के साथ में टू लगाते एकस्टम मतलब होता आधी होना ठीक है एकस्टम डिमाने होता आधी होना यानि used to यानि कि given to और the management to the great affairs तू दोनों में आएगा तो नहीं तू नहीं आगा यहां पर off आएगा of the management of great affairs तू यहां पर आएगा तू तू तो कहीं है यह नहीं है accustomed के साथ में टू आता ही है और लडी मैंने कहीं बार बताया है और the management of great affairs यह भी आएगा ठीक है answer will be c is that clear चलिए अगला question है question number 24 I will sit my desk to do my lesson इसमें क्योंगा बताईए चलिए I will shit my desk to do my lesson इसमें क्योंगा बताईए I will sit my desk to do my lesson में मैं कहां पर बैठा हूँ I will sit at my desk मैं मेरा point of place क्या है कि मैं अपने desk बैठा हूँ ठीक है यह बात ध्यान अखिएगा ठीक है at यहां पर at I will sit at my desk मतला मैं अपने point of place पर बैठा हूँ अपना काम करने के लिए आप भी office जाएंगे तो अपने अपनी चेर पर बैठेंगे यह नहीं कि प्रिंस्पल की चेर में बैठ जाएंगे ठीक है ना जब प्रिंस्पल बनेंगे तब प्रिंस्पल की चेर में बैठीएगा चलिए question number 25 का क्या होगा अब आज 30 questions है कितने questions है 30 वैल पॉन फेल विक्टिम हिस ऑन ग्रीड चलिए वैल पॉन फेल विक्टिम हिस ऑन ग्रीड यानि जो वैल पॉन था वह अपनी ही लालच का शिकार हो गया था इसमें क्या होगा विक्टिम टू होगा या रखेगा ठीक है वैल पॉन फेल विक्टिम टू हिस ऑन ग्रीड टू होगा यहां पर विक्टिम टू ठीक है तो यहां पर यहां रखे कि वेल पॉन विक्टिम तो इस आउन ग्रीड तो आंसर विल भी ए हो जाएगा विक्टिम टू इसको यहां रखे का अच्छे तरीके से ठीक है इसके बाद में आपको आज आंसर देना है कुष्चन नमर्ड ट्विन्टी सिक्स का क्या होगा बताईएगा सम्ट्रेंज आर रन इलेक्टरिसिटी इसमें क्या होगा बताईचलिए अभी सुमन जी करें थैंक्यू अभी टाइम थर्टी कॉपेशन से आज ठीक है आज 30 questions है some trains are run electricity तो देखे train जो होती न वो चलती है तो on लगाएंगे run on some trains are run on electricity on लगाएंगे यहाँ पर आपको यह बात पढ़ाएंगे यह कई बार ठीक है buy नहीं होगा बैटा buy का इस्तेमाल नहीं करेंगे buy का मतलब तब होता है buy का इस्तेमाल हम तब करते हैं जैसे कि आप travel buy आप किसी चीज से travel कर रहे हैं मतलब buy के बाद में कोई ना कोई mode of transport होता है electricity कोई mode of transport नहीं है बलकि यह एक medium कह सकते हैं तो run on electricity होगा answer will be B हो जागा यहाँ रखेगा is that clear? चलिए question number 27 लिखा हुआ है sir कहीं कहीं पर buy दिया हुआ है नहीं run on electricity होता है buy नहीं होता है run on electricity होता है buy के बाद में जब mode of transport आता है जिसे buy bus, buy train, buy plane, buy air, buy land, buy sea, buy water वहाँ पर हम buy लगाते हैं मैंने तो यही पढ़ाया अज तक मैंने तो यही पढ़ाया अगर किसी के पास में कहीं पर को चीज मिलती है तो मुझे WhatsApp कर दीज़ेगा मैं छेक कर लूँगा एक बार I don't understand what you are getting on getting on नहीं होगा getting at यहाँ पर सही होना चाहिए I understand what you are getting at getting at का मतला होता है पहुँचना या किसी चीज का पता लगाना कि आप किस चीज का पता लगा रहे हैं तो यहाँ पर getting at होगा Get on का मतलब क्या होता है get on का मतलब होता है किसी चीज पर सवार होना कल मैंने get वाले पढ़ाई भी है get on को मतलब यह निए, किसी चीज़ पर सवार होना ok get on train, train पर सवार होना get on का मतलब होता है, गेड on का मतलब होता है, प्रगत्ही करना भी होता है उसके मैंने इसे कुछ कल बताया थ क्थे यह यह रखिएगा get on, प्रगत्ही करना इस इस पर support करना पदेगा लेकिन यहां पर get at होगा मतलब कि मैंने समझ पा रहा हूँ कि आप कहां पहुंच रहे हैं या क्या आप पता लगा रहे हैं वो यह कहना चाहे रहा है यहां पर at कर स्तेमाल होगा यहां रखेगा c will be the right option ठीक है बाद समझ में आगी at यहां पर से यह get at का मतलब होता किसी चीज़ का पता लगाना जैसे कि मैं कहे दू get at truth सच्चाई का पता लगाना get at truth सच्चाई का पता लगाना तो यह भी मैंने आपको पढ़ाया इसको ध्यान रखिएगा question number 28 का क्या होगा she is going to have another blouse made to go with her costume as her old one is quite worn इसके बाद में क्यों होगा बता ही चलिए देखे worn out होगा worn out का मतलब होता है खराब हो जाना फट जाना worn out हो जाएगा मतलब खराब हो जाना फट जाना B answer यहां पर बिलकुल सही होगा she is going to have another blouse यहां पर क्या होगा worn out यानि फट गया है उसका पुराना वाला क्या होगा फट गया है we said as soon as the old man pointed out the way to us we said as soon as the old man pointed out the way to us इसमें क्या होगा बता ही चलिए ठीक है अगर आपको कहीं किसी बुक में कुछ और मिलता है कहीं पर भी आपको एक miss relation मिलता है तो आप मुझे वाटसप कर दिया करिये मैं इसको देखूँगा चेक करूँगा कैसा क्या है क्योंकि बहुत सारी बुक्स में बहुत कुछ अलग अलग दिया रहता है जो बिल्कुल भी लगता है कि अप्रोप्येट है या नहीं कहीं भी नहीं सकते तो उसको चेक करके ही क्लेरिफाइ किया जा सकता है वी सेट आफ सेट आफ का मतलब क्या होता है किसी यात्रा की शुरुबात करना यह मैंने आपको पढ़ाए है सेट आफ मतलब स्टाट जर्नी यह पर आफ आएगा यह बात ध्यान अखिए गया सेट आफ ठीक है सेट आफ जैसे बुड़े बुजर्ग वेक्ती ने हमें रास्ता बताया तो हमने क्या कि अपनी यात्रा को शुरुबात कर दिया सेट यह बहुत जैएगा बिल्कुल राइटस पर कोई दो रहे नहीं है कोस्ट नमबर थर्टी और लास्ट कोश्टन है कि शी सैट दैर शी वास फिलिग सिप हाट चैके शी सैट दैर शी वास फिलिंग सिप हर्ट यह पर क्या कोई है बतायेगा मैंने पढ़ाया सेट आफ मैंने पढ़ाया है फ्रेजल वब में मैंने पढ़ाया भी था पढ़ाया बहुत कुछ है कंटेंड की कोई कमी नहीं है बस जो नए बच्चे आते हैं उनको पुरानी चीज़े जल्दी नहीं मिलती है क्योंकि काफी सारी वीडियो हो गई है इसलिए मैंने अजไป कुछ कर गभाया है sick at heart ठीके sick at heart होगा यहा atPorElt होना का मतल्म होता है upset होना ठीके बहुत दुखी होना upset होना उसके लिए तो मसे दुखी मैसूस कर रही थी उसने कहा कि वह बहुत दुखी मैसूस कर रही थी बहुत अप्सेट मैसुस कर रही थी तो यहां पर क्या शिक एट हो जाएगा यह रखेगा इन नहीं होगा एट होगा पेटा इन होगा सिख एट होगा मतलब दुखी होना अपसेट होना है ठिक है वाध समझ में आगी यह थे आज के आपके जो मैंने आपको करवाए ताकि आप यह समझ सकें कि किस लेवल पर questions पूछे आते हैं अभी बहुत सारे हैं अभी 30 और भी है टोटल 60 questions थे बर सेशन बहुत लंबा हो जाता अब मुझे जाना था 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 हस्पिटर इस वज़े से 30 questions more than sufficient ठीक है और बाकि बारे में जो लोग जोईन करना चाहते हैं जितना लेट करेंगे आपको उतनी ही classes recorded watch करनी पड़ेंगे very simple criteria हम batch transfer नहीं करते हैं जो आप जिस batch में इंडॉल जाएंगे उसी batch के आपको सारी चीज़ें प्रवाइड होगी और अभी जोईन करेंगे तो अभी ज्यादा टॉपिक नहीं हुए हैं अभी बहुत सारी टॉपिक बाकी भी हैं जोईन कर सकते हैं 31st August तक वैलिट रहेगा तो जितना देर में जोईन करेंगे आपको वैलिटी भी उतनी ही कम मिलेगी तो 24 आपकी ही है कि आपको देर आना है कि कैसा आना है और यह नंबर है इस नंबर पे कर सकते हैं और यह बैच खताम हो चुका है लग बाक सब कुछ खता में एक चीज़े मुझे एक्स्टा पढ़ानी है तो वह मैं कुछ समय बाद पढ़ा दूंगा यह लक्ष बैच है यह सब कुछ बहुत है आपके लिए नंबर जरू यह रखिगा 9889292697 हर मर्ज की एक दबा यह नंबर इसको जरूर अपने पास रखिएगा तो चलिए बहुत बढ़ी है लगा सेशन अच्छा था मतब आप लोगों ने काफी कुछ सीखा होगा जो छोटी मोटी मिस्टेक्स हो आपको भी अच्छा फील हो रहा होगा और यही चीज आपको बहुत आगे तक लेकर जाएगी तो आज के लिए बस इतना ही टाइम बहुत हो रहा है मुझे बहुत जल्दी निकलना वरना बंद हो जाएगा होस्पिटल आपको बद बंद हो जाता है तो आपका सेशन अपनी फैमिली का ख्याल रखिए बबाई ठेक्या नमस्का और चैहिंद